दोस्तों का फी लोग ishram card के अंदर अपनी personal information के अंदर abdation करना चाहते हैं correction करना चाहते हैं उसमें कुछ सुधार कुछ changes करना चाहते हैं लेकिन जैसे ही वह यहाँ पर अपने ishram portal पर जाते हैं और वहाँ जाने के बाद में वो अपने personal information के अंदर कोई भी changes करना चाहते हैं जैसे वो वहाँ पर उसको open कर रहे हैं तो वहाँ पर उनसे वो open नहीं हो रही है यह site वहाँ पर उनको यह वाला error दिखाई दे रहा है जैसे के बराबर में screen short में आप देख सकते हो यह error आ जाता है काफी लोग जो है परिशाने इस बात को लेकर के और काफी लोग के message मुझे में Instagram पर देखने को मुझे मिल रहे हैं वो कह रहे हैं कि भाई हम अपने ishram card के अंदर अपनी personal information के अंदर कुछ changes कुछ update करना चाहते हैं लेकिन हो नहीं रही है जैसे हम कर रहे हैं अपडेशन पर क्लिक तो वहां पर हमें यह वाला error आ रहा है पता नहीं ऐसा क्यों रहा है आट से दस दिन हो गए जब भी हम उसको करना चाहते हैं तो यह वाला error आ जाता है कुछ लोग यह कह रहे हैं कि यह side जो है यह portal बंद तो नहीं हो गया कुछ लोग कह रहे हैं कि यह होगा यह नहीं होगा प्लीज आप हमें बताएं तो मैं आपको बता दू कि यह जो portal है यह जो पॉर्टल है अभी जो है यह फिलाल बंद है इसमें अभी आप update के लिए कर सकते हो काफी लोग जो है अपने इशरम कार्ड के अंदर जो आउनकी जो प्रस्ना इंफॉर्मेशन होती है उसमें उसके अंदर कुछ भी चेंजिस करना चाहते हैं तो उनसे हो नहीं रही है मैंने यह वीडियो उन सभी के लिए बनाई है जो कि मुझे message कर रहे हैं इस वह से इसको भी बंद कर रखा है तो यह चालू तो होगा इसके लिए बस आपको वेट करना होगा जैसे आप वेट करोगे उसके बाद में जो है जब यह चालू होगा हम वीडियो बना करके आपको बता देंगे हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखो जैसे आप चैन्जिस करना चाओगे वो चैन्जिस कर सकते हो आई होप कि आपको वीडियो अच्छे लगए आपको पसंद आए तो उसको लाइक करें शेर करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूने जो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में